हाय गाइस, देखिए दादी हैं, मिली हैं। इनके पति एक्सपायर हो गए लास्ट ईयर और बच्चे नहीं हैं, अकेले उधर झोपड़े में रहती हैं। दादी यहाँ आओ, दादी इधर आओ। हाँ आओ ना, एक मिनट एक मिनट आओ। तो ये दादी हैं, मेरे साथ ही रहेंगी अभी, क्योंकि मैं भी अकेले हूँ जंगल में इधर पूरा। तो ये जानवरों की फ़ौज ज़्यादा हो गई है। अभी डॉक्टर साहब आने वाले हैं इन कुत्ते बिल्लियों का ऑपरेशन के लिए बॉम्बे से, और मैं बहुत संभाल नहीं पा रही हूँ बच्चों को अकेले। तो ये दादी हैं, हेलो करो दादी, ऐसे हेलो। हाँ बोलो, हम इतना अच्छा काम कर रहे हैं, सब्सक्राइब करो, चैनल सब्सक्राइब करो, बोलो। पैंतीस जानवर हो गए हमारे पास, ख्याल रख रहे हैं उनका। जंगल में भी, हॉस्पिटल का भी करते हैं हम। चोट लग जाती है किसी रोड के पपी को, वो भी हम करते हैं। तो ये दादी मेरे साथ रहेंगी अभी, रात को भी अच्छा है, थोड़ा सपोर्ट हो जाएगा, एक से भले दो। गाइस आप भी सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए प्लीज़। मैं बॉम्बे से अपना सब लाइफ छोड़ के जानवरों के लिए ही आई हूँ इधर। प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए, हमको सपोर्ट कीजिए। तो बहुत महीने हो गए मुझे तो यहाँ पे, अभी यूट्यूब पे तो मैं अभी आई हूँ, तीन महीने ढाई महीने से। अठारह महीने हो गए मुझे जंगल में इनकी सेवा करते हुए जानवरों की। अब ये दादी मिली हैं, इनका कोई नहीं है, तो मैंने सोचा चलो थोड़ा बहुत सपोर्ट हो जाएगा मुझे। दादी खाना वाना इधर ही खा लेंगी, क्या अकेले बनाएंगी। कम दिखता है, ऑपरेशन हुआ है आँख का। तो कल से ये मेरे पास आ रही हैं, अच्छा है, खुश हैं ये भी। तो आप लोग भी सपोर्ट कीजिए थोड़ा सा। ये देखो बहुत फौज है, पैंतीस जानवर हैं। अभी बढ़ गए हैं, पपी और किटन्स पैदा हो गए हैं, तो उनके लिए अभी डॉक्टर साहब से बात करी है। कल टेबल भी ख़रीद कर लाई हूँ, तो इनका ऑपरेशन होना है यहाँ जंगल में, तो और ज़्यादा हो जाएंगे नहीं तो।